हेलो दोस्तों, आपके ढेर सारे कमेंट ने मुझे flight engineer के टॉपिक पर एक सेपरेट वीडियो बनाने में मजबूर ही कर दिया। Thank you दोस्तों, आप सभी लोगों ने कमेंट में इतना रिस्पॉन्स दिखाया। दोस्तों, आज की स्पेशल वीडियो में मैं आपको डिटेल में बताऊंगा कि flight engineer क्या होता है, flight engineer का काम क्या होता है, flight engineer बनने के लिए क्या एजुकेशन लेना पड़ता है, flight engineer बनने के लिए कौन सा कोर्स करना पड़ता है, flight engineer के कोर्स के लिए कितनी फीस लगती है और लास्ट में दोस्तों मैं आप सभी लोगों को डिटेल में बताऊंगा कि एक flight engineer बनने के बाद आपको कितनी रुपीस की सैलरी मिलेगी। तो दोस्तों इन सभी पॉइंट्स के ऊपर मैं आज डिटेल में डिस्कशन करने वाला हूँ। तो चलो इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम लोग ये जान लेते हैं कि फ्लाइट engineering क्या होती है। दोस्तों फ्लाइट engineering एक mechanical engineering का ही पार्ट होता है और flight engineering को एयरक्राफ्ट मेंटेनेंस engineering भी कहा जाता है। flight engineering का कोर्स कंप्लीट कर लेने के बाद आपको जॉब बहुत ही जल्दी मिल जाती है, इसमें ज्यादा कंपटीशन नहीं है और इसमें आपको हाई पैकेज सैलरी मिल जाती है। जो भी स्टूडेंट को helicopter, aeroplane, jet fighter, spacecraft इन सभी में बहुत ही ज्यादा रुचि होगी तो दोस्तों वो लोग flight engineer में अपना करियर कर सकते हैं। अभी हम लोग जानते हैं कि flight engineer क्या होता है और उसका काम क्या होता है। दोस्तों flight engineer एक प्रोफेशनल इंजीनियर होता है और इनको सभी प्रकार के एरोप्लेन्स, हेलीकॉप्टर, स्पेसक्राफ्ट से जुड़ी सारी प्रकार की नॉलेज होती है। इन इंजीनियर्स को एयरक्राफ्ट को मॉनिटर एंड कंट्रोल करना आता है। एक flight engineer का काम बहुत ही जिम्मेदारी वाला होता है। विदाउट flight engineer के परमिशन कोई भी एरोप्लेन उड़ान नहीं ले सकता है। कोई भी एरोप्लेन उड़ान लेने से पहले flight engineer ही होता है जो उस एरोप्लेन की सभी प्रकार से जांच करता है। एरोप्लेन सभी प्रकार से काम कर रहा है कि नहीं, इंजन में कोई प्रॉब्लम है कि नहीं, एरोप्लेन में सही तरीके से फ्यूल है कि नहीं। और दोस्तों जब भी कोई एरोप्लेन उड़ान लेता है तो दोस्तों flight engineer को हमेशा पायलट के साथ संपर्क में रहना होता है। विदाउट flight engineer के परमिशन कोई भी एरोप्लेन उड़ान नहीं ले सकता है। दोस्तों flight engineer का मेन काम यही होता है कि उसको फाइनल करना होता है कि एयरक्राफ्ट उड़ान भरने वाला है और उसकी सारी मशीन सही तरीके से काम कर रही है और एयरक्राफ्ट के मशीन में कोई भी खराबी नहीं है। अगर किसी भी एयरक्राफ्ट में कोई भी खराबी होती है तो उसको ठीक करने की जिम्मेदारी भी flight engineer की ही होती है।
अभी दोस्तों हम लोग जानते हैं कि एक flight engineer के अंदर कौन कौन सी स्किल्स होनी चाहिए। जैसे कि दोस्तों आप जानते ही हैं कि flight engineer का काम बहुत ही जिम्मेदारी वाला होता है, तो उसे देखते हुए दोस्तों flight engineer आत्मनिर्भर होना चाहिए। वो हमेशा एक्टिव रहना चाहिए ताकि कठिन परिस्थितियों में सही डिसीजन ले पाए। अगर कोई एयरक्राफ्ट हवा में उड़ रहा है और उस दौरान एयरक्राफ्ट में कोई मशीन में खराबी आ जाती है तो दोस्तों एक flight engineer को अच्छे से कम्युनिकेट करना आना चाहिए ताकि उस प्रॉब्लम को उसी वक्त सॉल्व किया जा सके। Flight engineer को गणित और फिजिक्स की बहुत ही अच्छी जानकारी होनी चाहिए। एक flight engineer को सभी प्रकार के एयरक्राफ्ट से जुड़ी flight theory and flight maintenance की बहुत ही अच्छी जानकारी होनी चाहिए। तो ये कुछ दोस्तों स्किल्स एक flight engineer के अंदर होनी चाहिए। अभी दोस्तों हम लोग जानते हैं कि flight engineer बनने के लिए क्या एजुकेशन लेना पड़ता है और flight engineer की रिक्वायरमेंट्स क्या होती है। दोस्तों flight engineer बनने के लिए आपको टेंथ पास आउट होने के बाद साइंस स्ट्रीम में एडमिशन लेना है। साइंस की स्ट्रीम में एडमिशन लेने के बाद उस स्टूडेंट के पास फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स ये तीन सब्जेक्ट कंपलसरी होने चाहिए। और दोस्तों उस स्टूडेंट को ट्वेल्थ पास आउट करना है 60% मार्क्स के साथ। जी हाँ दोस्तों, आपके ट्वेल्थ में 60% से ज्यादा मार्क्स आने चाहिए, तभी दोस्तों आप फ्यूचर में flight engineer बन सकते हो। ट्वेल्थ पास आउट होने के बाद आपको जे डबल ई की एग्जाम देनी होती है। ये एक एंट्रेंस एग्जाम होती है। इस एग्जाम में जितने भी आपके मार्क्स आएंगे वो डिसाइड करेगा कि आपको कॉलेज कौन सा मिलेगा। अगर आपके मार्क्स अच्छे होंगे तो दोस्तों आपको अच्छा कॉलेज मिलेगा, अगर आपके मार्क्स थोड़े कम होंगे तो दोस्तों आपको नॉर्मल कॉलेज मिल जाएगा। एंट्रेंस एग्जाम देने के बाद आपको कोई भी mechanical engineering का कॉलेज ज्वाइन करना है। मैकेनिकल कॉलेज के अंदर एडमिशन लेने के बाद आपके सामने कई प्रकार के ऑप्शंस आ जाएंगे। उसमें से दोस्तों आपको aeronautical engineering चूज करना है। ये कोर्स दोस्तों फोर इयर्स का होता है और इस कोर्स के अंदर आपको सभी प्रकार की नॉलेज दी जाती है। ये कोर्स कंप्लीट कर लेने के बाद आप एक flight engineer बन जाते हो। और दोस्तों ये जो चार साल है, इन चार सालों में आपके आठ सेमेस्टर होंगे, मतलब हर साल आपके दो सेमेस्टर होंगे जिनमें आपको एवरेज मार्क्स से पास आउट करना है। और दोस्तों इस चार साल के कोर्स में आपकी टोटल पांच लाख से सात लाख रुपए तक की फीस खर्च होगी। मतलब ये पूरा कोर्स करने के लिए आपको सात लाख रुपए तक पैसे खर्च करने पड़ेंगे। आपके नॉलेज के लिए मैं बता दूं कि aeronautical engineering काफी ज्यादा डिफिकल्ट है mechanical engineering से, लेकिन दोस्तों ये केमिकल engineering से आसान है। मतलब सोचो कि केमिकल engineering इससे भी ज्यादा डिफिकल्ट है, लेकिन अगर आपका मैथमेटिक्स स्ट्रांग है तो दोस्तों आप aeronautical engineering काफी अच्छी तरीके से कर सकते हो और flight engineer बन जाना आपके लिए काफी ज्यादा आसान हो जाएगा।
तो दोस्तों अभी हम लोग जानते हैं कि एक flight engineer बनने के बाद आपको कितनी रुपीस की सैलरी मिलेगी। दोस्तों flight engineer का काम काफी ज्यादा डिफिकल्ट होता है, तो दोस्तों उसके अनुसार उसकी सैलरी भी कई ज्यादा होती है। तो दोस्तों as a fresher flight engineer को 35,000 से लेके 60,000 रुपीस तक की सैलरी दी जाती है। जिससे उसके पास 2 इयर्स का एक्सपीरियंस आएगा तो दोस्तों एक flight engineer को 1.5 लाख से 2 लाख रुपए तक की सैलरी पर मंथ मिलती है। और जैसे उसके पास 5 इयर्स का एक्सपीरियंस आएगा और उसके काम और स्किल्स को देखते हुए उस पर्सन को हर महीना 3.5 लाख रुपए का पैकेज भी दिया जाता है। और दोस्तों एक flight engineer के फैमिली के लिए सभी प्रकार की हवाई जहाजों की फ्लाइट फ्री होती है। और इसके साथ साथ दोस्तों एक flight engineer को मेडिकल इंश्योरेंस, लाइफ इंश्योरेंस और फ्री में हवाई यात्रा की सुविधा दी जाती है। तो दोस्तों अगर आपके मन में और कोई डाउट्स है flight engineer को लेके तो दोस्तों आप मुझे कमेंट में बता सकते हो। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आज का वीडियो आपके काम आ गया होगा। इस वीडियो को शेयर करके लोगों की मदद करो। आपका प्यार देने के लिए और ऐसे वीडियोस हर रोज देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे।